स्वागत है आपका India Ki Baat में। मैं Abhisar Sharma, मेरे साथ हैं भाषा और प्रज्ञा, और आज आपके सामने हम तीन मुद्दों को लेकर आ रहे हैं। मुद्दा नंबर एक, राम मंदिर पर भारतीय जनता पार्टी की बेसिर पैर की राजनीति, सामने आया सोमनाथ टूलकिट। मुद्दा नंबर दो, क्या राहुल गांधी को न्याय यात्रा से चुनावी फायदा होगा? और मुद्दा नंबर तीन, गोदी मीडिया की बेशर्म सांप्रदायिकता। मगर शुरुआत हम करना चाहेंगे राम मंदिर को लेकर जो राजनीति हो रही है। जैसे जैसे 22 जनवरी के हम करीब जा रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के नेता मंदिरों में झाड़ू पोछा लगाते हुए दिखाई देते हैं। शंकराचार्य के खिलाफ टूलकिट शुरू हो गया है, उन्हें मुस्लिम परस्त बताया जा रहा है, विपक्ष पर लगातार हमला हो रहा है। यानी कि कोशिश सिर्फ एक है कि BJP की सेवा करो, प्रधानमंत्री Narendra Modi का महिमा मंडन करो, उन्हें विष्णु का अवतार पहले ही बताया जा चुका है। क्या है इस मुद्दे का पंच? शुरुआत करेंगे भाषा से।
अभिसार, एक बात बिल्कुल साफ हो गई है कि 100 फीसदी कवरेज सिर्फ और सिर्फ मोदी जी के इर्द गिर्द है, चाहे झाड़ू लगाते हुए वह दिखाई दें या फिर जिस तरह से रथ चल रहे हैं, जिस तरह से सारे शहर बस्तियों में प्रचार चल रहा है, किसी भी तरह की और कोई खबर ना हो, सौ फीसदी सिर्फ मोदी जी और राम जी हों। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि एक सोमनाथ टूलकिट सामने आ गया, जबकि सोमनाथ मंदिर का जो निर्माण था या रिकंस्ट्रक्शन था वो हालात अलग थे। एक बात तय है, जो मोदी जी कहें वही सही, बाकी मायने नहीं रखता। मीडिया और प्रचार तंत्र ऐसे ही चल रहा है। क्या इस मुद्दे का पंच बताएं प्रज्ञा।
अभिसार, मेरा मानना है कि धर्म गुरुओं का काम नेता कर रहे हैं और नेताओं का काम धर्मगुरु करना चाह रहे हैं, तो ये अजीब सी जो विडंबना पैदा हो रही है ये देश के लिए काफ़ी खतरनाक हो सकती है आगे जाने वाले दिनों में।
भाषा, एक सोमनाथ टूलकिट अचानक सामने उभर कर आ जाता है। कहा जाता है कि देखिए उन्नीस सौ इक्यावन में प्राण प्रतिष्ठा हो गई थी, 1965 में जाके पूरा हुआ था, 14 साल का वक्त था। मगर जाहिर सी बात है हालात अलग हैं, वहां पर रिकंस्ट्रक्शन हो रहा था, यहां एक पूरे मंदिर का निर्माण हो रहा है। साफ तौर पर राजनीति दिखाई दे रही है। आए दिन मीडिया जो है विपक्ष को गाली देता है, मीडिया तक को शर्म नहीं आती कि इन दोनों जो है मंदिरों की तुलना हो रही है, जोड़ा जा रहा है।
जो दोनों को जो जोड़ा जा रहा है, और देखिए ना अभिसार, सबसे दिलचस्प ये है कि अचानक ही एक ही साथ सारे मीडिया घराने जागृत हो जाते हैं, जैसे लगता है कि उनके पास फीडबैक आ गया ना, हाइट हाइट है, all of sudden, all of sudden बिल्कुल एक ही ढंग के लॉजिक, एक ही ढंग का तर्क, तकरीबन ग्राफिक भी एक ही ढंग के।
बिल्कुल प्राइम टाइम में एक साथ सारे शोज। हम्म।
मुझे लग रहा था जैसे इनकी ओबी वैन में तो कुछ कुछ अंतर है, किसी में राम आएंगे, किसी में कुछ है, सब में Ayodhya है, लेकिन सोमनाथ में आप देखिए कहीं से भी पैकेज कुछ और है ही नहीं। यानी आप ये काउंटर कर रहे हैं शंकराचार्यों को, क्योंकि उन्हें शंकराचार्यों को बिल्कुल निशाने पे लेना है, इसलिए वो बता रहे हैं कि शंकराचार्य राम मंदिर का विरोध कर रहे हैं, सोमनाथ का नहीं किया था, जबकि दोनों के आधार बिल्कुल अलग हैं।
हम्म। हम्म।
सारी भारत के लोग जानते हैं कि भाई सोमनाथ एक रीबिल्डिंग था, आप किसी भी मंदिर को दोबारा बना रहे हैं उसकी स्थिति अलग है।
हम्म।
राम मंदिर तो आप ही का मंदिर है, और जिसको आप कह रहे हैं कि 500 साल बाद आप लेकर आ रहे हैं, तो 500 साल बाद लेके आ रहे हैं, तो मोदी जी इंतजार भी कर सकते थे, सरकार तो उन्हीं की थी।
हम्म। प्रज्ञा, यहाँ पर देखिए बुनियादी मुद्दा क्या है। स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद, वो शंकराचार्य निश्चलानंद सरस्वती, ये शंकराचार्य जो हैं वो सुविधावादी नहीं है भाजपा के लिए, तो उन्हें निमंत्रण ही नहीं जाता, कोई इसकी चर्चा ही नहीं कर रहा है कि आप शंकराचार्यों को निमंत्रण नहीं दे रहे हैं।
जी।
सवाल यहाँ पर कि क्या हम शंकराचार्यों ने, जो खासकर इन दो शंकराचार्यों ने अपनी बात रखी है, सरकार क्या डिफेंसिव पर आ रही है या आपको लगता है कि परवाह नहीं है?
अभिसार, थोड़ा बहुत डिफेंसिवनेस आ रही है भाजपा में। ये ये सच है कि मोदी जी वहां पे छाए रहेंगे 22 जनवरी को, लेकिन फिर भी जब धर्म के पालन का मुद्दा आएगा, जब रीति रिवाजों का मुद्दा आएगा, तो भाजपा को कहीं ना कहीं ये ये भी लग रहा है कि भाई अगर हम हम पे ये आरोप आ रहा है कि हमने कोई कानून तोड़ा है, विधि विधान का कोई हमने फॉलो नहीं किया है, तो उन्होंने भी नहीं किया था।
हम्म। मगर उनके पास तो प्रचार तंत्र है ना, प्रज्ञा, प्रचार तंत्र है, मीडिया है, मीडिया ये मुद्दे कहां उठाने वाला है?
तो ये प्रचार प्रचार देखिए, प्रचार ही तो हो रहा है, प्रचार चलता रहेगा, लेकिन कहीं ना कहीं जो ये धर्म और politics का मिश्रण है, इसमें BJP को डिफेंसिव होना पड़ रहा है।
हम्म। हम्म।
कभी Congress पे आरोप लगा रही कि तुमने भी ये वाले विधि विधान नहीं फॉलो किए थे, हम भी नहीं कर रहे तो, तो हम पे क्यों आप आरोप लगा रहे हैं।
हम्म।
लेकिन शंकराचार्यों की आवाज को कहीं ना कहीं BJP उसके समर्थकों को सुननी पड़ी है।
अब ये जो बहती गंगा में कई लोग हाथ धो रहे हैं भाषा, आपने देखा होगा कि आम आदमी पार्टी भी सुंदर पाठ करा रही है, मगर मुझे मीडिया के रवैये से एक बहुत ही जबरदस्त जो दोहरे मापदंड आ रहे हैं कि मीडिया अचानक कहने लगा क्या केजरीवाल ये राजनीति के लिए कर रहे हैं। अरे भाई, सबसे ज्यादा राजनीति कौन कर रहा है 22
बताइए।
हाँ।
जनवरी को लेकर सब जानते हैं, महिमा मंडन किसका किया जा रहा है सब जानते हैं।
हम्म।
इनको शर्म भी नहीं आती है इस तरह की लाइन अख्तियार करते हुए, इस तरह का, इस तरह की पत्रकारिता करते हुए।
अब देखिए, पत्रकारिता तो इस समय बल्ले बल्ले है। अगर रामायण सीरियल ना बना होता तो मुझे समझ नहीं आता था कि तमाम जो टीवी एंकर्स हैं वो 24 घंटे क्या दिखा रहे होते। रामानंद सागर का पूरा सीरियल एक एक घंटा, आधा आधा घंटा चल रहा है। लेकिन दूसरी तरफ अभिसार, मैं जहां प्रज्ञा कह रही है, मैं उस बात से इसलिए इत्तेफाक नहीं रखती कि बैकफुट पे BJP नहीं है।
हम्म।
यहाँ पर BJP ने अपने औजार और बढ़ा दिए हैं, अपना अटैक और बढ़ा दिया है, और वो किसी भी तरह का डिसेंट या सवाल, और वो भी राम के नाम पर जो सवाल उठ रहे हैं,
हम्म। मगर आपको नहीं लगता भाषा की प्रधानमंत्री के मन में एक हल्का सा एक कसक होगी, काश यजमान भी मैं बनता, मगर जो शादी है वो थोड़े से आड़े आ गई, एक हल्की सी कसक नहीं होगी उनके मन में?
<laughs> क्योंकि देखिए, हाँ। हाँ। क्योंकि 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 तमाम शंकराचार्यों ने भी कह दिया, कई और लोगों ने कह दिया कि भाई बिना पत्नी के आप ये पूजा नहीं कर सकते। तो इसलिए आप देखिए जिस तरह से मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री सामने आ गए थे, राजस्थान के सामने आ गए थे, छत्तीसगढ़ के आ गए थे, उसी तरह से एक नए जजमान जी भी आ गए हैं जो पत्नी के साथ बैठेंगे।
हम्म।
लेकिन मैं आज यहाँ से आप इस मंच से हम सब ये दावे से कह सकते हैं कि 100 परसेंट फोकस और कवरेज सिर्फ़ और सिर्फ़ मोदी जी और मोदी मय राम का होगा। बाकी कोई भी आ जाए उसकी तस्वीर नहीं होगी।
विपक्ष
शंकराचार्यों ने भी यही कहा है।
विपक्ष का क्या होगा? देखिए, Congress ने स्पष्ट कर दिया, राहुल गांधी ने भी अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में स्पष्ट कर दिया कि भाई वो आयोजन पूरी तरह से भाजपा और RSS की राजनीति को लेकर है। और फिर हमने ये भी देखा कि सरयू कई कांग्रेसी नेता गए, डुबकी लगाए।
जी जी।
मैं बहुत इंप्रेस था AkhileshYadav के रवैये से। उन्होंने कहा ठीक है मैं 22 को नहीं जाऊँगा, मगर चंपत राय को उन्होंने खत लिखा कि मैं अपने परिवार के साथ उसके बाद जरूर आना चाहूँगा। क्या आपको लगता है Congress कम से कम राहुल गांधी उसमें पिछड़ गए? क्या आपको लगता है कि कम से कम सोनिया और मल्लिकार्जुन खड़गे को अगले दिन चले जाना चाहिए था? कम से कम ये जो दुष्प्रचार है उस पे तो लगाम लगता कि धर्म विरोधी हैं, हिंदू विरोधी हैं।
देखिए, ऑपोजिशन चाहे कुछ भी करे, अब साउथ इंडिया से खबर आई कि जो पिछड़ी जातियों के एक सम्मेलन को एड्रेस करते हुए एक नेता ने कहा कि भाई हम RamMandir गए, हमें वहाँ कोई ऐसी भावना नहीं मिली स्पिरिचुअल, तो उस पे उन पे हमला।
हम्म।
आम आदमी पार्टी करना चाह रही है, उस पे हमला।
नहीं नहीं, आरजेडी ने ये कहा 22 जनवरी को राम नहीं आएँगे, उसको लेके किस तरह से मीडिया
जी। जी। उस पे भी।
हम्म।
उन पर हमला कर रहा है। हालाँकि मुझे लगता है कि आरजेडी ने जो मुद्दे उठाए हैं वो वाजिब हैं। वो कह रहे हैं कि आईआईटी बीएचयू में दुष्कर्म हो जाता है, प्रधानमंत्री खामोश रहते हैं, राम कैसे आएँगे?
उन्हीं की कॉन्स्टिट्यूएंसी है, उन्हीं की कॉन्स्टिट्यूएंसी है।
हाँ, उन्हीं की कंस्टिट्यूएंसी है। मणिपुर में प्रधानमंत्री खामोश रहते हैं, महिला पहलवानों की बेटियों पर खामोश रहते हैं। स्वाभाविक सी बात है, राम सिर्फ एक व्यक्ति विशेष नहीं है, उससे जुड़ा है राजधर्म का पालन, उससे जुड़ा है रामराज्य, वो सब कहां है?
जी। जी बिल्कुल। तो 22 जनवरी के बाद क्या कुछ चीजें हैं, क्राइम होना बंद हो जाएगा, ये सब सवाल बाद में पैदा होंगे। लेकिन अभी एक सवाल है विपक्ष के सामने, खास तौर से Congress, जिस चीज से, जिससे, जिससे उनको इतना नुकसान हुआ है politics में, कई नेता उनके हैं जो इसका श्रेय भी लेना चाह रहे हैं, तो ये एक कंफ्यूजन का स्थिति जरूर है ऑपोजिशन में।
हम्म हम्म
लेकिन वो चाहे कुछ भी करें, जो प्रचार तंत्र है उनके पीछे पड़ा रहेगा।
और हम्म हम्म
देखिए, मेरा मानना बिल्कुल साफ़ है कि विपक्ष चाहे कुछ भी कर ले, सर के बल भी चला जाएगा तो भी उसे एंटी हिंदू और एंटी सेंटिमेंट एस्टैब्लिश करने के लिए
हम्म। मैं मैं एक एग्जाम्पल देता हूं भाषा आपको, मुझे याद है कि जब SoniaGandhi को निमंत्रण गया था तो कई जो भाजपा प्रायोजित धर्मगुरु हैं, क्यों गया इस महिला को, कुछ लोग बहुत अपशब्दों का इस्तेमाल कर रहे थे। अब जब वो नहीं आए तो ये बोला शुरू कर दिया, देखो साहब हिंदू धर्म, मतलब चित भी मेरी पट भी मेरी, बिल्कुल उस तरह से पूरा चला आ रहा है।
और पट भी मेरी। तो मुझे लगता है कि यहाँ पर देखिए, चाहे ममता बनर्जी हो, ममता बनर्जी ने कहा कि मैं अपना आयोजन करूँगी और उसमें बहुत एक कायदे का स्टैंड लिया कि सर्वधर्म सभा करेंगी वो, तो ये एक और काली के मंदिर में जाएँगी।
हम्म हम्म
सबके आराध्य अलग अलग होने चाहिए और दरअसल भारत यही है और दूसरी तरफ आप देखिए कि Congress का यह कहकर एक स्टैंड लेना कि भाई आप ही का आयोजन है और हम आपके देश के तमाम लोग देख रहे हैं कि कोने-कोने में जहां-जहां प्रचार है वहां पर मोदी जी की तस्वीर राम से बड़ी है।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
तो ये जो पूरा आयोजन है, ये आयोजन तो एक ही तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है ना।
भाषा भाषा सबसे बड़ी हाँ हाँ।
आपने पोस्टर देखा है जिसमें वो रामलला का हाथ पकड़कर मोदी जी ले जा रहे हैं।
हाँ। मैं वही तो कह रहा हूं, कभी आप रामलला के दर्जे से ऊपर प्रधानमंत्री का दर्जा बताते हैं। ये तो चलिए पोस्टर है, प्रधानमंत्री ने तो ये तक उनकी तुलना लाभार्थियों से कर दी थी कि जिस तरह से हमने लाभार्थियों को मकान दिए हैं, राम को भी हमने टेंट से निकाल के मकान में डाल दिया।
जी, जी।
इस तरह की शब्दावली आप कल्पना कर सकते हैं कोई और करे। और यही मैं जो दोहरे मापदंड की बात कर रहा हूं, आ, कल ही की खबर है प्रज्ञा, आपने देखा होगा कि मुख्यमंत्री आदित्यनाथ गोरखनाथ के विश्वकर्मा मंदिर के बाहर कमल की तस्वीर बना रहे हैं और नीचे लिखा हुआ है इस बार भी मोदी सरकार।
हम्म।
आप सोच सकते हैं AkhileshYadav साइकिल बना दे किसी मंदिर के बाहर, या RahulGandhi जो है पंजा बना दे इस तरह से।
हाथ बढ़ा दे।
They can get away with anything और लोगों को दिखाई नहीं देता है।
यस। जी, हमको ये भी देखना है कि भाजपा जो हमेशा दूसरों पे आरोप लगाती है, वो उसके पीछे पीछे इस धर्म की राजनीति के आड़े किस तरह का भारत का निर्माण करना चाह रहे हैं, ये सवाल वो जनता जो प्रचार तंत्र है वो आपको ये रुकने ही नहीं देगा कि आप ये सवाल पूछ लें।
हम्म।
चक्कर
और अभिसार इसमें जो
हाँ
यही है।
टूल किट है, मतलब मैं उन लोगों के दिमाग तो बहुत जबरदस्त है भाई, कमाल है।
हाँ। हम्म हम्म
इतनी कल्पनाशीलता है कि जो हम कहानी पढ़ते हैं, नॉवल पढ़ते हैं, साइंस फिक्शन पढ़ते हैं, रियलिटी उससे भी बड़ी ज्यादा हो जाती है।
हाँ। हम्म
तो आप देखिए कि एक के बाद एक जैसे ही थोड़ा वार होता है टूल किट आ जाएगा सोमनाथ का।
हम्म
किसने सोचा था कि आ, सोमनाथ को लेकर वो राम मंदिर का डिफेंड करने लग जाएंगे।
हम्म
जैसे ही बात हुई कि शंकराचार्य, उन्होंने चार लोग अपनी तरफ से खड़े कर दिए। और सुबह से शाम मुझे तो लग रहा है राम मंदिर बन रहा है, आप प्राण प्रतिष्ठा कर रहे हैं, सब कुछ कीजिए, लेकिन देश में बाकी काम भी तो होगा।
हम्म हम्म
आप इंडिगो में भी आ, उसी तरह से दिखाई देंगे, आप एक एरोप्लेन का स्टार्ट करेंगे वो दिखाई देगा, यानी हंड्रेड परसेंट कुछ और नहीं, सिर्फ और सिर्फ
हम्म। नहीं, प्रधानमंत्री भी सिर्फ मंदिरों में दिखाई दे रहे हैं।
हम्म।
नहीं, इस पर आपत्ति नहीं है, मगर इससे पता चल रहा है कि देश के प्रधानमंत्री का फोकस जो है वो पूरी तरह से इन मुद्दों पर है, परवाह ही नहीं है बिल्कुल कि और भी इस देश के मुद्दे हैं।
और 24 में सिर्फ और सिर्फ यही हो रहा है ना।
उस हाँ।
मुझे तो ये दिक्कत भी है, और क्यों नहीं दिक्कत होनी चाहिए, क्योंकि हम जितने और मुद्दों की बात कर रहे हैं, जनवरी में जो अहम मुद्दे हुए हैं जिन पर मोदी जी की पूरी तरह से खामोशी है, आप वहां पर साइलेंट हैं, आप अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में बात नहीं करते हैं।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
बनारस की घटना तो आप ही की कॉन्स्टिट्यूएंसी है, वही बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का मामला है, लेकिन आप देखिए कि सब कुछ खत्म हो जाता है और सिर्फ और सिर्फ एक ही तरह का कवरेज है।
हम्म। आपने आपने प्रचार तंत्र की बात की। प्रज्ञा शंकराचार्य ने अपने एक इंटरव्यू में कहा कि उन्हें केंद्र के एक मंत्री का कॉल आया और उन्होंने कहा कि देखिए हम जल्दी जल्दी इसलिए करवा रहे हैं क्योंकि अगर हम सत्ता से चले गए 2024 में तो नई सरकार जो आएगी वो मंदिर का जो है निर्माण रोक देगी। आप आप सोच रहे हैं दिमाग में ये किस तरह से किस तरह का प्रोपेगेंडा चलाया जाता है, किस तरह का दुष्प्रचार चलाया जाता है, और ये ऐसी पॉलिटिकल पार्टी है हू नेवर गिव्स अप, यानी कि हर रास्ते से झूठ का सहारा लेके।
जी।
शंकराचार्य के खिलाफ देखिए, वो रामदेव के पीर जाते हैं, वहाँ फूल अर्पित करते हैं, पुरानी तस्वीर है, ये झूठ चलाया जाता है कि देखो मुस्लिम के मजारों पे जाके तो फूल अर्पित कर रहे हैं, मगर राम मंदिर में जाने का वक्त नहीं है।
और उन्हें उन्हें फोर्स कर रहे हैं कि वो क्लैरिफाई करें।
सोच देखिए।
लेकिन भाषा से मैं एक चीज़ पे बिल्कुल हंड्रेड परसेंट एग्री करती हूँ। मैं कल रात को मीडिया देख रही थी अपने चैनल।
हम्म।
चैनलों पे जो रिपोर्टर हैं वो गए हुए हैं Ayodhya, वहाँ भ्रमण कर रहे हैं, साधु संतों से पूछ रहे हैं Congress पार्टी के बारे में।
हम्म
जब वो जवाब देते हैं तो मीडिया वाले कहते हैं कि अच्छा आप तो राजनीति की बात कर रहे हैं, तो फिर साधु संत कहते हैं कि जी अब टाइम आ गया है कि हम राजनीति में आएँगे।
हम्म।
तो मोदी जी, BJP के लीडर धर्मगुरुओं का काम करेंगे, धर्मगुरु लीडर बनेंगे। ये तो बहुत अजीब एक स्थिति है। क्यों? ये सवाल पूछना चाहिए, क्यों ऐसा क्या करेंगे आप?
और इसीलिए मेरा ये मानना है कि विपक्ष की चुनौती बहुत मुश्किल है और ऐसे में राहुल गांधी ने न्याय यात्रा शुरू की है। अब अगर न्याय यात्रा की बात करें, उस न्याय यात्रा में कल उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, उसमें उन्होंने कहा कि देखिए मेरा हिंदू होने का मायना और मोदी जी का जो है उनमें जमीन आसमान का फर्क है। उन्होंने यह भी स्पष्ट किया कि आखिर वो क्यों मंदिर के निमंत्रण पर नहीं गए। मगर बड़ा सवाल यह कि राहुल गांधी जो जमीनी मुद्दे उठा रहे हैं, क्या जनता में उसकी धमक है, क्या जनता में उसकी गूंज है? क्योंकि उनकी जो लड़ाई है वो 22 जनवरी के आयोजन को अपनी राजनीति के लिए इस्तेमाल करने वाले प्रधानमंत्री Narendra Modi से हैं, जहाँ राम के समकक्ष और कभी-कभी उनसे भी बड़ा प्रधानमंत्री को फोकस किया जाता है। तो क्या राहुल गांधी की न्याय यात्रा सरल शब्दों में कहें तो Congress को चुनावी लाभ पहुँचा पाएगी? क्या है इस मुद्दे का पंच? शुरुआत करेंगे प्रज्ञा से।
अभिसार, फायदा नुकसान तो वक्त ही बताएगा, लेकिन मेरा मानना यह है कि अभी तक न्याय का सही तरह से मायने क्या है Congress पार्टी के लिए, राहुल गांधी के लिए, वो अभी तक जनता तक वो मैसेज नहीं पहुँचा है। इसमें बहुत बड़ा हाथ रहेगा मीडिया का।
भाषा, क्या है इस मुद्दे का पंच?
देखिए, मुझे लगता है कि Congress के लिए यह एक जोखिम भरा कदम है और यह जोखिम उसे उठाना ही था, क्योंकि अगर राहुल गांधी इस समय सड़कों पर नहीं होते तो आप कल्पना कीजिए कि क्या कोई भी खबर, इतनी छोटी खबर भी Congress या विपक्ष के बारे में होती नहीं होती। तो शायद जो लोग इन तमाम जमीनी मुद्दों के बारे में सुनना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, उनके लिए बहुत जरूरी है कि इस तरह की यात्रा का निकलना और पॉलिटिकल मैसेज मुझे लगता है इस यात्रा में इनको देना जरूरी है कि यह एक चुनावी यात्रा है जिसमें चुनावी जीत सुनिश्चित करनी होगी राहुल गांधी और उनकी टीम को। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि राहुल गांधी के पास इस न्याय यात्रा के अलावा कोई विकल्प नहीं है, क्योंकि अगर वो चुनावी सभाएँ भी करेंगे उन्हें कोई नहीं दिखाने वाला है। न्याय यात्रा के जरिए विवाद पैदा होंगे, कम से कम उसी सहारे उसकी चर्चा होगी। और सबसे बड़ी बात, जब आप यात्रा करते हैं तब आप जनता से रूबरू होते हैं, उनसे उनकी समस्याओं से सीधे तौर पर दो चार होते हैं। उससे बेहतर कोई विकल्प नहीं हो सकता एक राजनेता के लिए आ, और देश की समस्याओं को समझने के लिए। तो मुझे लगता है कि न्याय यात्रा जो है बहुत जरूरी थी। मैं समझना चाहता हूं भाषा, क्या आपको नहीं लगता है कि बेहतर होता कि वो समस्याओं को लेकर पैराट्रूप करते, यानी कि जहां कोई बड़ा मुद्दा हो रहा है आप वहां पहुंचिए, उसकी चर्चा कीजिए, आप अपने आप को फ्लेक्सिबल रखिए। मगर अब आप एक यात्रा से बंद गए हैं एक रूट के हिसाब से, अब अचानक बिल्कुल अब अगर कोई बड़ी खबर होती है तो क्या आप उस यात्रा को तोड़ेंगे?
रूट बना लिया आपने। और छाछठ दिन, सिक्सटी सिक्स डेज।
तो ये सब भी एक मुद्दा है ना। और हम ये ना भूलें कि अब तो हम समर में आ गए हैं, राजनीति के समर में, मुकाबले में आ गए, महाभारत में आ गए।
हाँ, और देखिए, लेकिन लेकिन अभिसार, मुझे लगता है कि एक बहुत जरूरी जोखिम उठाया राहुल गांधी और पूरी टीम ने और खासतौर से Congress ने कि इसकी शुरुआत मणिपुर से की। यहाँ पर जो पूरे उत्तर पूर्व के राज्य हैं उनमें सिर्फ 11 लोकसभा सीटें हैं अभिसार, तो एक पॉलिटिकल पार्टी 11 लोकसभा सीटों को फोकस करते हुए नीचे आ रही है।
हम्म।
तो ये एक कैलकुलेटिव रिस्क है, लेकिन इसमें बहुत अच्छी बात है कि वह यह भरोसा देते हैं कि भारत यहां से यहां है, सिर्फ ज्यादा सीटें जहां है वहां नहीं, क्योंकि उन्होंने जिस तरह से भाषण दिया मणिपुर में, उन्होंने कहा कि यहां नहीं आए, और मिजोरम का जिक्र किया उन्होंने कि भाई मिजोरम में क्यों नहीं प्रधानमंत्री आए, सिर्फ एक राज्य ऐसा जहां चुनाव में चुनावी प्रचार करने मोदी नहीं गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये एक बहुत कैलकुलेटिव रिस्क है। इसमें अगर वो एक पॉलिटिकल मैसेज देते हैं कि भारत क्या है और जस्टिस को भी जिस तरह से उन्होंने डिफाइन किया, न्याय यानी क्या, तो मुझे लगता है कि अधिकार की बात है, अनएम्प्लॉयमेंट को जोड़ा है। क्योंकि देखिए, मुझे ये साफ लगता है कि आज की तारीख में आप BJP की बी पार्टी बन के कुछ नहीं कर सकते।
हम्म। हम्म। वो हमने मध्य प्रदेश में देखा ना, हमने मध्य प्रदेश में देखा वो भाषा जब कमलनाथ जो हैं वो भाजपा का अनुसरण कर रहे थे, विवादास्पद धीरेन्द्र शास्त्री के सामने नतमस्तक हो रहे थे, आपके सामने नतीजा है।
आप बड़े राम भक्त बन जाएं वो नहीं हो सकता।
आप जितनी मर्जी कोशिश कर लीजिए, ये दिग्गज हैं राजनीति के और इनकी वही घिसी पिटी सोच, हाँ वो दिख ही रहा है फिर।
तो लिहाजा मुझे लगता है कि ये लकीर, ये लकीर आपको खींचनी होगी कि आप किन मुद्दों पे politics करने आए हैं।
हाँ। और राहुल के सामने सबसे बड़ी चुनौती यहां पर यह है कि इसकी हम चर्चा भी कर रहे थे कार्यक्रम रिकॉर्ड करने से पहले कि भाई नागालैंड से जब उन्होंने जहां पहुंचे तो भाई आपने आप चर्च क्यों पहुंच गए, वहां पर चर्च का मुद्दा उठाया जाने लगा।
जी।
तो देखिए इस तरह से इस व्यक्ति के सामने चुनौती है। मगर मैं कहता हूं जब आगे बढ़ेगी तब आप बिहार पहुंचेंगे।
बिहार जहाँ सही मायने में जातीय जनगणना की राजनीतिक ज़मीन है। आ, क्या आपको लगता है कि राहुल गांधी के लिए आगे का रास्ता राष्ट्रीय तौर पर कमंडल के जवाब में मंडल है क्या वही उनके लिए विकल्प है?
अब सर ऐसा बहुत लोगों का आज भी मानना है कि कमंडल का जवाब मतलब मंडल से ही आएगा, लेकिन सिर्फ एक सर्वे कर देने से ये सारी समस्या हल नहीं होगी। अभी के लिए हमें जो दिख रहा है कि Congress की इस न्याय यात्रा में एक कोशिश है कि प्रिंसिपल्स के आधार पे, कुछ पॉलिसीज के आधार पे हम चलेंगे और हम अपनी बात करेंगे।
नहीं मगर वो नैरेटिव सेट कहाँ कर पा रहे हैं प्रज्ञा?
नैरेटिव सेट करना बड़ा मुश्किल है क्योंकि मीडिया आपके साथ नहीं है, लेकिन अगर आपको लगता है, देखिए एक नेता का काम क्या है मेन स्ट्रीम पार्टी का, लोगों से मिलना, तो ये तो उनकी मतलब 2019 के बाद उनका यही एक काम था, लोगों से मिलना, जनता से जुड़ना और एक पॉलिसी फ्रेमवर्क देना।
हम्म हम्म
अब जितना वो कर पाएंगे छियासठ दिनों में वो अब आगे हम देखेंगे, लेकिन इसमें एक चेतावनी भी है, वो ये है कि अगर इनकी इनकी इलेक्शन में परफॉर्मेंस अच्छी नहीं रही Congress पार्टी की खास तौर से, तो फिर कहा जाएगा कि ये छियासठ दिन तक छिप रहे थे, मुद्दों से भाग रहे थे।
हम्म हम्म हम्म। आपको नहीं लगता है हाँ।
लेकिन हाँ मैं इस पे कहूँगी कि देखिए politics में और बाकी जगह काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती है।
हम्म
तो एक बार अगर मंडल कमंडल फाइट हो चुकी है, आप उसी टर्म में सोचें तो उतना फ़ायदा नहीं होगा, आपको ऐड करना पड़ेगा।
हम्म। नहीं मगर वो उसको नहीं मगर वो उसको रीइन्वेंट कर रहे हैं ना वो जाति जनगणना की बात कर रहे हैं।
लेकिन देखिए मैं पाँच पाँच विधानसभाओं में लेकिन लेकिन मैं आपको बता रही हूँ, मैं तो ग्राउंड में गई पाँच विधानसभा जो चुनाव हुए, राहुल गांधी ऊपर से बोल रहे हैं, लेकिन नीचे जब मैं Congress के कार्यकर्ताओं से ही बात कर रही हूँ, आम मतदाताओं से नहीं, तो भी वो सब कुछ बोल रहे हैं जाति जनगणना मध्य प्रदेश में नहीं था, राजस्थान में नहीं था, तेलंगाना में नहीं था।
वो जिसकी जितनी हिस्सेदारी उसी हिसाब से भागीदारी की बात कर रहे हैं। जी। हम्म।
तो सवाल है कि आप जो नैरेटिव बोल रहे हैं उसके लिए आपको नीचे तक तो लोगों तक पहुंचाना और इसे एक बड़े मुद्दे के तौर पर तब्दील करना, मुझे लगता है ये भी Congress को सीखना पड़ेगा।
हम्म।
यहाँ उनकी एक मिसिंग स्ट्रैटेजी है जो प्रज्ञा कह रही थी, न्याय यानी क्या, राहुल गांधी ने बहुत साफ कह दिया, हमने आपने देख लिया कि उन्होंने क्या कहा, हमने आपने देख लिया कि उन्होंने हिंदू होने के मायने, बहुत इंपॉर्टेंट बात है।
हाँ। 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 हम्म। हम्म।
मुझे लगता है ब्रॉडली सारे लोग इसी तरह से सोचते हैं कि भाई हिंदू यानी क्या, जो न्याय के पक्ष में खड़ा हो, जो ये खड़ा हो, एक डेफिनेशन है वो भी।
हम्म।
लेकिन आप इसे पहुंचाएंगे कैसे? एक व्हीकल तो आपको ईजाद करना पड़ेगा, जो न्याय यात्रा अगर नहीं कर पाती है तो बहुत बड़ी ट्रेजेडी होगी।
हम्म। और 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 एक और चीज है यहाँ पर, मुझे लगता है Congress को कहीं ना कहीं इस रणनीति पर विचार करना है कि जिन राज्यों में उसका सीधा मुकाबला भाजपा से है, मसलन राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, जिसमें हार का सामना करना पड़ा था, वहाँ पर क्या स्ट्रैटेजी हो?
जी, आपके गठबंधन कैसे आएंगे?
क्योंकि देखिए, क्योंकि अगर आप वहाँ सुपड़ा साफ हो जाएगा तो मुझे ताज्जुब नहीं होगा कि भाई 2024 के बाद वो आ, सबसे विपक्षी दलों में सबसे ज्यादा वाली सीट्स वाली पार्टी ना रह जाए।
हाँ भाई, अभी आपका, अभी आपके पास लक्ष्य है कि आप सौ, ये जो पूरी की पूरी यात्रा निकल रही है, सौ लोकसभा सीटों पर केंद्रित है ये।
हम्म हम्म हम्म
तो मुझे लगता है ये रणनीति होनी चाहिए और सबको खुल के बोलना चाहिए। ये शर्म की बात नहीं होनी चाहिए कि नहीं, राजनीति अलग है, चुनाव अलग है। अरे आप पार्लियामेंट्री politics में हैं, आपकी politics ही चुनाव जीतना है, तो आपको वो एजेंडा सेट करना और बताना कि हम ये सौ लोकसभा सीटें जो हमारे रास्ते में पड़ेंगी उनमें हम कितनी जीतेंगे और कैसे जीतेंगे।
हाँ हम्म हम्म हम्म
अब सारी हमने पहले भी कहा है इसी शो पे कि भाई वोट तो मांगने पे ही मिलता है, अगर आप मांगिएगा नहीं तो मिलेगा कैसे?
हम्म
तो Congress पार्टी को ये हिचक, जो हिचक है वो छोड़ देनी चाहिए अभी, क्योंकि उनको वोट मिलेगा तभी जब वो कहेंगे कि हम इस यात्रा को वोटों के लिए कर रहे हैं और उसके बदले में हम आपको एक ऐसा देश देंगे जो आपको धर्म और जाति के आधार पे बांटेगा नहीं।
हम्म हम्म। आप आप
और बार बार ये कहना कि हम गांधी जी ने ऐसा किया था, अरे भाई अब आप आ जाइए कि आप 2023-24 में हैं, तो 23-24 की politics अलग है।
हम्म।
आप
मगर नहीं, मगर जानते हैं भाषा, उनके सामने चुनौती ये भी है। आपने कुछ सो कॉल्ड एक्सपर्ट्स को सुना होगा, पढ़ा होगा बीते हफ़्ते कि राहुल गांधी ये यात्रा अपने छवि को सुधारने के लिए कर रहे हैं। और यही नहीं, वो ये भी कह रहे थे कि भाई राम मंदिर का राजनीति से कोई लेना देना नहीं है। मतलब कितनी हास्यास्पद है ये सो कॉल्ड एक्सपर्ट्स पिछले 50-60 सालों से इनकी निगाह राजनीति पर है और वो ये तर्क लेकर आते हैं कि राम मंदिर का राजनीति से कोई लेना देना नहीं है।
मतलब राम मंदिर सिर्फ,
हां, राहुल गांधी के बारे में जब कहा जाता है कि यात्रा का मकसद ये हो सकता है कि वो अपनी छवि सुधारना चाह सकते हैं, ये आंशिक तौर पर सही भी है।
और होना भी चाहिए।
हाँ।
मुझे लगता है कि देखिए, मैंने तो बहुत क्लोजली फॉलो किया सोशल मीडिया को, Twitter अब जो एक्स के तौर पर है, आप देखिए तुरंत ही ट्रेंड करवा दिया गया पप्पू।
हम्म। हम्म।
जैसे ही भारत जोड़ो न्याय यात्रा शुरू हुई उस दिन Twitter पे ट्रेंड कराने की कोशिश थी पप्पू और पप्पू is back type, इस तरह की चीजें चल रही थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
यानी अगर आप इमेज नहीं बिल्डअप करते तो फिर कैसे आप मुकाबला करेंगे? आप कहेंगे आपका नहीं कि इस बार तो वो बाउंस, उस बार तो क्लिक ही नहीं हो पा रहा।
मगर आपने एक चीज नोटिस की है भाषा? हाँ हाँ।
भारत जोड़ो यात्रा से एक फायदा हुआ है कि लोगों को लगा है कि देश में सिर्फ एक ही नेता नहीं है, बाकी नेता भी हैं जिन पर बात होनी चाहिए।
हाँ हाँ। हम्म। नहीं, यही नहीं, आपने एक और चीज पे गौर किया होगा, हालाँकि भाजपा से हमें आगे भी उम्मीद करनी चाहिए। आपने देखा होगा राहुल गांधी ने जैसी भारत जोड़ो यात्रा शुरू की थी तो तुरंत उनके खिलाफ झूठ और दुष्प्रचार शुरू हो गया था। आपको याद है माननीय स्मृति जी, जो कथित तौर पर महिला और बाल विकास कल्याण मंत्री हैं, उन्होंने अचानक झूठ बोला कि देखिए स्वामी विवेकानंद का अपमान किया, वहाँ से यात्रा शुरू करनी थी।
जी जी जी,
संबित पात्रा, सीटी रवि, तमाम लोग जो हैं झूठ बोलना शुरू किया था।
एक ही ढंग का टूल किट
या इस बार वो नहीं है।
वो नहीं है, क्योंकि इस बार उनके लिए मुश्किल है कि एक चीज, एक बड़ी लकीर राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा से खींच चुके हैं, लिहाजा उस तरह का प्रचार नहीं है।
हम्म
और उस तरह का प्रचार करने के लिए वो सोचते हैं कि अगर बोलेंगे भी तो राम मंदिर और मोदी जी से फोकस हट जाएगा, तो हंड्रेड परसेंट फोकस वहीं पर है।
ठीक है।
और मणिपुर पे उनके पास बोलने के लिए है ही क्या?
हम्म ये भी। तो चलिए अब हम रुख करते हैं अपने तीसरे बड़े मुद्दे का।
कहने को ये छोटा सा घटनाक्रम है, मगर वो बताता है कि गोदी मीडिया में सांप्रदायिकता किस हद तक बढ़ी है, उसका मकसद सिर्फ और सिर्फ समाज में अराजकता पैदा करना है। आपको याद होगा पिछले साल जुलाई में खबर आई थी कि तीन मुसलमानों ने उज्जैन में एक धार्मिक जुलूस पर थूका। दो महीने तक नाबालिग जेल में रहे, उन्हें रिहा करना पड़ा। और अभी दिसंबर में जो तीसरा था, और तीनों मुसलमान थे, तीसरे को भी रिहा करना पड़ा। क्यों? क्योंकि पुलिस ने जिन दो लोगों को गवाह बनाया था, उन्होंने कहा कि हमसे कोरे पन्ने पर हस्ताक्षर करवा लिए थे, ऐसी कोई बात नहीं हुई थी। और वो वीडियो भी जो सामने आया था उसमें ऐसा कुछ नहीं दिखाई दे रहा था, या तो वो पानी फेंक रहे थे या थूक रहे थे। मगर आपको याद होगा गोदी मीडिया ने उस पर कितना गंदा प्रचार चलाया। मुझे याद आ गई तबलीगी जमात वाले मामले की, उस वक्त भी गोदी मीडिया ने इसी तरह का झूठा प्रचार चलाया था और फिर औरंगाबाद हाईकोर्ट और खुद सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने उन्हें दोषमुक्त करार दिया था। तो ये जो सांप्रदायिकता की हद है ना, ये गोदी मीडिया ने पार कर दी है। क्या इस मुद्दे का पंच शुरुआत करेंगी भाषा?
अभिसार, मेरा मानना है कि यह एक क्रिमिनल ऑफेंस है, आपराधिक कृत्य है ये। ऐसा एक्ट जिसमें आप एक समाज को, एक समुदाय को टारगेट करते हैं और बिना किसी एविडेंस के आप इस तरह से उसके खिलाफ अभियान चलाते हैं, बुलडोजर चलाते हैं। मुझे उम्मीद है कि आने वाले दिनों में कोर्ट को यह भी संज्ञान लेना चाहिए कि इस तरह की नफरत फैलाने वाले टीवी चैनल और अधिकारी जो इस तरह के काम करते हैं उनके खिलाफ भी कार्रवाई हो, कम से कम ऑब्जर्वेशन और बोले कोर्ट। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि जब यह खबर आई थी तो सबसे ज्यादा दुष्प्रचार इस देश के सबसे धनी आदमी के न्यूज चैनल ने किया था, झूठ चलाया था। इत्तेफाकन इनका एक एंकर है जिस पर दंगा भड़काने को लेकर केस भी है, वो अब भी नहीं सुधरा है। आज जो मुद्दा मैं उठाना चाहता हूं इसमें मेरा जो पंच है ये कि जो देश के धन्ना सेठ है उनका क्या काम है? बिजनेस करना। क्या सांप्रदायिकता के जरिए वो अपना बिजनेस करेंगे? क्या सत्ताधारी पॉलिटिकल पार्टी में अपनी पैठ बिठाने के लिए आपको कम्युनलिज्म, झूठ, इन तमाम चीजों की जरूरत पड़ेगी? क्या इस मुद्दे का पंच बताएं प्रज्ञा?
अभिसार, बचता क्या है मध्य प्रदेश के इस पूरे वाक्य के बाद? बचता है सिर्फ और सिर्फ बुलडोजर। यही एक चीज रह गई है उस पूरे वाक्य में जो इस सरकार को अच्छी तरह से डिस्क्राइब करती है, बुलडोजर।
भाषा वाकई शॉकिंग था। देखिए, दिस इज क्रिमिनल, आपने बिल्कुल सही शब्द का इस्तेमाल किया, दिस इज क्रिमिनल कि आपने उस उज्जैन वाले घटनाक्रम को लेकर इतना जहर फैलाया। अब जबकि अदालत का फैसला आ गया है, आपके मुँह से एक शब्द नहीं निकला।
और देखिए ना कितनी हैरानी की बात है, हम सब, आपने जैसा पहले कहा तबलीगी जमात, हम सारे लोग यहीं पर मौजूद थे और देख के हैरान थे कि एक समाज के खिलाफ कितनी नफरत।
हम्म हम्म।
आप सब्जी बेचने वाला वो थूक रहा है, खाना बनाने वाला है वो थूक रहा है, मतलब इस तरह के फेक वीडियोस, वो तो ऑल्ट न्यूज जुबेर और प्रतीक की पूरी टीम थी जो लगातार इसको सामने ला रही थी।
सोशल बॉयकॉट। हाँ। हम्म हम्म
लेकिन ये बात मुझे बहुत दुख देती है अभिसार, इस तरह के जो फैसले आते हैं उनमें ये जो दोषी लोग हैं जिनकी वजह से ये नफरत हुई, ये जो पूरा एजेंडा और ये पूरा इकोसिस्टम है इनका नफरत फैलाने का, उस पर कोई बात नहीं होती। कब तक, आखिर कब तक इस तरह से बुलडोजर से आपने घर गिरा दिया?
हम्म हम्म हम्म।
मैं पूछना चाहती हूं कि आज की तारीख में जब साबित हुआ कि सारा फर्जी है, तो क्या सरकार की जिम्मेदारी नहीं है कि वह घर बना के दे, कंपनसेशन दे?
और सबसे बड़ी बात, कैलाश विजयवर्गीय जैसे नेता, भाजपा के तमाम जो नेता थे, वो बुलंद आवाज में कह रहे थे कि महाकाल पे जो थूकेगा उसकी हम ऐसी तैसी कर देंगे। आज सब चुप है, क्यों नहीं बोल रहे हो भाई? खामोशी क्यों है इस तरह से? मैं कुछ और कहना चाहता हूं यहां पर। मेरा यह कहना है कि एडवर्टाइजर्स को आ, क्या उनके अंदर एक अंतरात्मा नहीं कि आप ऐसे न्यूज चैनल्स में अपना विज्ञापन देते हैं जो घोर सांप्रदायिक हैं, जो समाज को तोड़ने में लगे हुए हैं। There have to be some cost that have to be imposed. किसी एनबीडीएसए से, किसी ब्रॉडकास्टिंग एसोसिएशन से कुछ नहीं होने वाला है। यहां पर इन पर फाइनेंशियल कॉस्ट होनी पड़ेगी। क्या ये करेंगे या मिले हुए हैं सब साथ में?
देखिए अभिसार, इस पूरे इंसिडेंट से हम ये समझते कि जो जो हम समझते कि सरकार क्या है उसका मतलब ही बदल दिया गया है। आप वो सरकार हो जो घर बना के लोगों को देगी, या आप वो सरकार हैं जो घरों घरों को तोड़ेगी गली मोहल्लों में जा जाकर। और इसमें उस वीडियो में ये भी दिखता है कि जब वो एक घर को तोड़ रहे हैं तो उसके बगल वाले सारे घर खतरे में आ जाते हैं। ये बहुत गलत है। किसी अपराधी के घर को तोड़ देना ये कहाँ का अन्याय है?
हम्म हम्म।
तो आप उनसे उम्मीद कर रहे हैं कि वो पश्चाताप करेंगे?
अरे ढोल नताशे भाई, वो ढोल बज रहे थे।
नहीं, मगर एक और नहीं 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 नहीं, एक और चीज है, ये भी शर्तों के साथ है।
जी।
वो जो आईआईटी बीएचयू के दुष्कर्म के तीन आरोपी हैं, मैं आरोपी कह रहा हूं, मैं अब भी गुनाहगार नहीं कह रहा हूं, क्योंकि जब मैं अपने मंच पर बात करता हूं तो मैं कानून सम्मत बात करता हूं। तीन आरोपी थे, उनके घर बुलडोजर चला नहीं चला ना? यानी कि जहां पर आरोपी भाजपा से जुड़े हों उनके घर कोई बुलडोजर नहीं चलता है। महिला पहलवान जो संघर्ष करती हैं, आपके चार्जशीट में, दिल्ली पुलिस की चार्जशीट में बृजभूषण शरण सिंह के कारनामों को जिक्र है, वहां बुलडोजर क्यों खामोश हो जाता है?
नहीं, और आप बिल्कुल, एक और चीज है, इसको जस्टिफाई करने के लिए ये कहा जाता है कि देखिए अगर हमने इस समुदाय के एक घर को टूटता हुआ देखा है तो दूसरे वाले को भी देखा है, तो क्या मतलब अब सरकार का मतलब यह है कि वो हर समुदाय का घर तोड़ेगी?
तो ये तो बुलडोजर शर्तों पर चल रहा है ना। हम्म हम्म।
ये तो बिल्कुल समझ से परे है।
नहीं, और यही नहीं भाषा, मुझे लगता है इसमें जो सबसे डिसअपॉइंटिंग, मैं इन कड़े शब्दावली का इस्तेमाल कर रहा हूं, सबसे ज्यादा खेदजनक अदालतों का रवैया है।
नहीं, नहीं।
जी।
अदालतों को सुओ मोटो कोई कार्रवाई करनी पड़ेगी। अदालतें खामोश हैं, कई मुद्दों पर तो उनकी खामोशी बहुत रहस्यमय बन जाती है। इन मुद्दों पर कम से कम बुलडोजर वाले मुद्दे पर आपको कानून सम्मत होना पड़ेगा।
और आपको बोलना पड़ेगा कि बुलडोजर जस्टिस नहीं है, ये कोई इंस्टेंट कॉफी नहीं है कि इंस्टेंट जस्टिस आप दे रहे हैं और वो भी सेलेक्टिव।
हम्म।
क्योंकि बात सही है प्रज्ञा की भाई बुलडोजर कैसे रूल ऑफ लॉ हो सकता है?
हम्म।
अगर रूल ऑफ लॉ है तो कोर्ट बंद कर दीजिए जहां जिसका मन आए।
हम्म।
लेकिन देखिए, आपने जिक्र किया बीएचयू वाली घटना का, दो महीने तक वे अपराधी जो आरोपी हैं वे घूमते रहे और यही घूमते नहीं रहे, BJP का चुनाव प्रचार मध्य प्रदेश में कर रहे थे।
हाँ। हाँ। चुनाव कैंपेनिंग नहीं, और यही नहीं, कोर्ट नहीं नहीं पुलिस, उत्तर प्रदेश पुलिस के पास तीन दिनों में पूरा केस तैयार हो गया था।
और आप देखिए कि सारी चीजें हम्म,
कोई उन्होंने जल्दबाजी, कोई अर्जेंसी नहीं दिखाई उन तीनों पर कार्रवाई करने के लिए। यह दोहरे मापदंड है आपके।
और और कहीं से भी मीडिया में सब कुछ आने के बाद भी चर्चा नहीं, कोई फॉलो अप स्टोरीज आपको दिखाई नहीं देती। ये बताता है कि दरअसल जस्टिस सिस्टम क्या है। मकान तोड़ने के लिए आप पहुंच गए सिर्फ थूकने पर। मैं कह रही हूं कि अगर थूका भी, अगर थूका, ये तो पता चल गया कि नहीं थूका, अगर किसी ने थूका भी तो ये कहाँ का न्याय है?
हाँ। हाँ।
क्या हम बिल्कुल बारबरिज्म में आ गए, मध्ययुगीन में, कि किसी ने काटा तो हाथ काट दीजिए, चोरी का हाथ काटिए, झूठ बोलने वाले के जीभ काटिए?
हम्म। हम्म।
ये कहाँ के,
नहीं, वो तो वही हो रहा है।
हाँ, जित
ये कहाँ का बारबरिज्म है? मतलब बर्बर युग की बात है ना कि आप थूकने के आधार पे एक पूरी की पूरी स्टेट मशीनरी घर गिरा देती है।
हाँ। हम्म।
उस घर में सिर्फ वो तीन लोग नहीं रहते ना, बहुत लोग रहते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और वो भी ढोल पीटते हुए।
तो आप सारे लोग, नगाड़ा बज रहा है, जश्न मन रहा है। तो ये एक जो बिल्कुल भीड़ तंत्र हावी कर दिया गया है एक एक संप्रदाय के खिलाफ, सिर्फ एक रिलीजन पर है ये, ध्यान दीजिए आप।
अंग्रेजी में, हाँ हाँ। अंग्रेजी में एक शब्द है डिस्टोपिया, यानी कि जो हो रहा है देश में वो कल्पना से भी विचित्र है। आ, उस पे चर्चा करना, आप ना उस पे हंस सकते हैं ना रो सकते हैं। मेरे ख्याल से भारत को उसी तरफ ढकेला जा रहा है, एक बिल्कुल डिस्टोपियन सा, जिसे कहते हैं भविष्य, एक डिस्टोपियन सा भारत।
ये डिस्टोपियन इससे लग रहा है अभिसार, क्योंकि जो आपने सबसे पहले चीज कही थी कि इकोनॉमी में क्या हो रहा है, गरीब और अमीर के बीच में जो अंतर बढ़ता जा रहा है वो भी तो किसी पॉलिसी के अंतर्गत ही हो रहा है।
हम्म।
उससे ध्यान हटाने के लिए आप ये सब कर रहे हैं, लेकिन इसकी इसकी मतलब जो कॉस्ट है वो ऑर्डिनरी जो सिटीजन है वो पे कर रहा है।
जी। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका प्रज्ञा और भाषा। India Ki Baat में बस इतना ही। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।